Hello students, hi, welcome back to my channel LEARNING WITH DIVYA। आज हम पढ़ेंगे स्टूडेंट्स pineal gland के बारे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आपको बहुत हेल्प करने वाला है आपके एग्जाम्स में। अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ये तो जनरल अवेयरनेस तक में पूछा जाने वाला टॉपिक है, endocrine system, endocrine glands, तो आपको हेल्प करेगा आपके एग्जाम में। क्वेश्चंस तो यहाँ से बनते हैं स्टूडेंट्स। तो जिन्होंने भी मेरी ये प्रीवियस वीडियोज़ नहीं देखी हैं वो चैनल पर जाकर के प्लेलिस्ट पर जाइएगा, वहाँ आपको endocrine system वाली प्लेलिस्ट मिल जाएगी, उसे ज़रूर देखिएगा, वो आपको हेल्प करेगा। चलिए let's start the topic students. Pineal gland, इसको हम पहली बार पढ़ रहे हैं, मैं आपको फर्स्ट टाइम पढ़ा रही हूँ pineal gland के बारे में। ये जो ग्लैंड होती है स्टूडेंट्स, ये हमारी सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि होती है, सबसे छोटी endocrine gland होती है। अगर आपको ऑप्शन में pineal gland दिया गया है और पूछा गया है कि मानव शरीर की सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि बताइए, तो pineal gland होगी। अगर pineal gland नहीं है तो आपके ऑप्शन पिट्यूटरी ग्लैंड होगा, ठीक है। तो ये आर्ग्यू मत कीजिएगा कि मैम पिट्यूटरी ग्लैंड ही हमने पढ़ा है, पिट्यूटरी ग्लैंड भी होती है सबसे छोटी ग्लैंड, लेकिन अगर ऑप्शन में pineal gland मौजूद है तो आपके ऑप्शन pineal gland हो जाएगा, क्योंकि ये शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि होती है और ये भी आपके दिमाग में, मस्तिष्क में प्रेजेंट होती है, ठीक है, ब्रेन में आपके प्रेजेंट होती है। दोनों ही ग्लैंड होती हैं, पिट्यूटरी भी होती है पी और पीनियल भी होती है। सबसे छोटी आपके pineal gland होती है। ऑप्शंस में अगर पीनियल नहीं है और पिट्यूटरी दिया हुआ है तो आप पिट्यूटरी लगा दीजिएगा, वो भी बिल्कुल करेक्ट होगा। ये जो है मेलाटोनिन हार्मोन सिक्रीट होता है इसमें से, जिसे स्लीप हार्मोन बोलते हैं। मेलाटोनिन हार्मोन इंपॉर्टेंट हार्मोन है, सिक्रीट होता है किस ग्लैंड से? pineal gland से सिक्रीट होता है और इसे स्लीप हार्मोन भी बोलते हैं। अब इसे स्लीप हार्मोन क्यों बोलते हैं स्टूडेंट्स? क्योंकि ये जो हार्मोन होता है ये अंधेरे में ही निकलना स्टार्ट हो जाता है। जैसे ही आपके जो है सूरज ढलता है और आपके अंधेरा होता है, रात आती है, तुरंत ये हार्मोन जो है सिक्रीट होना स्टार्ट हो जाता है और दिन के उजाले के साथ ये समाप्त हो जाता है। मतलब जैसे जैसे दिन होता है, सवेरा होता है, तो ये आपके जो हार्मोन है ये सिक्रीट होना, निकलना बंद हो जाता है। इसी वजह से हमें नींद आती है। इस हार्मोन की वजह से ही जो है आपके जो नींद की प्रोसेस है वो चलती है। मेलाटोनिन हार्मोन इसे बोलते हैं। समझ में आ गया? तभी अब जिन लोगों का जो है स्केड्यूल ही चेंज हो गया है, उनकी नाइट शिफ्ट चल रही है, तो इसी वजह से उनमें जो है नींद की बीमारी की परेशानियां या और कोई दिक्कत, हार्मोनल डिसबैलेंस उनको इसी वजह से होता है, क्योंकि ये एक बायोलॉजिकल क्लॉक है जो हमारे शरीर में फिट है, है बाय नेचर फिट है, हमारे शरीर में जो है बायोलॉजिकली फिट है, बाय नेचर फिट है। हमारे शरीर में इस हार्मोन का सिक्रीशन होता है और हमें नींद आती है, अंधेरे में निकलता है, उजाले में समाप्त हो जाता है, इसलिए आप रात में सोते हैं। क्लियर हो गया? नेक्स्ट हम देख लीजिए आप ये सिचुएटेड कहाँ होती है, तो ये रही आपकी पिट्यूटरी ग्लैंड यहाँ पर, और ये वाली जो ग्लैंड है ये आपके pineal gland होती है। इसके अलावा हाइपोथैलेमस भी होता है आपके, हाइपोथैलेमस भी आपके ब्रेन में होता है। ये तीनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। हाइपोथैलेमस के आपको super master gland of the body बोलते हैं, सुपर मास्टर ग्लैंड।
मास्टर ग्लैंड है पिट्यूटरी, बट वो सुपर मास्टर ग्लैंड है हाइपोथैलेमस, उसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, ठीक है। तो समझ में आ गया कहाँ पर pineal gland है, ये है, ये सबसे छोटी ग्रंथि है आपकी ह्यूमन बॉडी की। अब इसके फंक्शंस क्या क्या हैं, फंक्शंस पढ़ लेते हैं हम। ये रिपेयरिंग करती है नर्वस सेल्स की, जो आपके नर्वस सेल्स होती हैं, न्यूरॉन्स जिसे आप बोलते हैं, नर्वस कोशिका, तंत्रिका, उसको ये मरम्मत करती है, मतलब उसको ये रिपेयरिंग करने में, ठीक करने में हेल्प करती है आपके ये जो pineal gland होती है, ठीक है। इसके अलावा क्या करती है, न्यूट्रलाइज करती है amount of melanin pigment in our body. हमारी बॉडी के अंदर जो मेलानिन पिगमेंट है उसको न्यूट्रलाइज करने में, उसके अमाउंट को न्यूट्रलाइज करने में हेल्प करती है ये जो pineal gland है। तो ये तो इसके फंक्शंस हो गए इंपॉर्टेंट, समझ में आ गए आपको। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं क्या कह रहे हैं। नेक्स्ट कह रहे हैं बायोलॉजिकल क्लॉक ग्लैंड है। अब मैंने यहाँ पर इसको क्लॉक को बना दिया है, आप लिख भी लीजिएगा, बायोलॉजिकल क्लॉक ग्लैंड है। बाय नेचर हमारी बॉडी के अंदर फिट है ये, और ये क्या करती है बायोलॉजिकल क्लॉक ग्लैंड जो है आपके जो दैनिक चक्र है, जो आपका डेली स्केड्यूल है, उसको रेगुलेट करता है ये pineal gland. भाई डेली स्केड्यूल क्या है हमारा, सुबह उठना, सुबह उठने के बाद सारा काम करना और रात में क्या है आपके सो जाना। तो इसीलिए इसको बायोलॉजिकल क्लॉक ग्लैंड बोलते हैं। ये बायोलॉजिकली हमारे ह्यूमन बॉडी के अंदर फिट है। अब इस हार्मोन की कमी से एक बीमारी होती है जिसे आपके इंसोम्निया बोलते हैं, अनिद्रा बोलते हैं, मतलब नींद ना आने की जो परेशानी है वो आपके इसी हार्मोन के कमी से होती है, या कह सकते हैं इसकी इम्बैलेंस से, इस ग्लैंड के जो हार्मोन सिक्रेट होता है उसके इम्बैलेंस से ये बीमारी आपको होती है, इंसोम्निया, जिसको आप क्या बोलते हैं, अनिद्रा बोलते हैं, नींद ना आने की परेशानी बोलते हैं, ठीक है। क्लियर हो गया आपको, समझ में आ गया pineal gland के बारे में, कहाँ पर सिचुएटेड होती है, हमारे ह्यूमन ब्रेन में सिचुएटेड होती है ये। वहाँ पर आपके मतलब सिचुएटेड को क्या बोलेंगे हिंदी में, स्थित होती है, आपके दिमाग में स्थित होती है। इसके फंक्शंस क्या क्या है, ये क्या करती है, इसमें से मेलाटोनिन हार्मोन सिक्रीट होता है जो क्या करता है, हमें हमारे दैनिक चक्र को रेगुलेट करता है। इसके अलावा आपके स्लीप हार्मोन है, नींद लाने में हमको हेल्प करता है। जिनमें ये हार्मोन का डिसबैलेंस होता है उन्हें इंसोम्निया होता है, तो डॉक्टर उन्हीं की अनिद्रा की परेशानी को दूर करने के लिए उन्हें मेलाटोनिन हार्मोन की ही दवा देते हैं, ठीक है, जिससे वो हार्मोन उनकी बॉडी में प्रॉपरली सिक्रीट हो और उनको नींद आ सके और वो आराम कर सके, अनिद्रा की बीमारी को दूर कर सके। तो स्टूडेंट्स समझ में आया, अच्छा लगा वीडियो, अगर पसंद आया है तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलिएगा चैनल पे, और कमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा आप LEARNING WITH DIVYA करके टेलीग्राम पर चैनल को सर्च कर सकते हैं। टेलीग्राम पर मैं हूँ, वहाँ पर आपको मैं जो वीडियो अपलोड करने वाली हूँ उसका आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, वीडियो आपको वहाँ पर मिल जाएगा, आप डायरेक्टली वहाँ से भी देख सकते हैं वीडियो को टेलीग्राम से। और जिन्हें नोट्स चाहिए वो स्टूडेंट्स व्हाट्सएप ग्रुप पर जुड़ सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप पर ऐड हो सकते हैं। आपको वहाँ पर ये जो नोट्स हैं जिस फॉर्म में मैंने बनाए हुए हैं इस फॉर्म में ही आपको वहाँ पर मिल जाएंगे।
तो चलिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, वहाँ पर हम और ग्लैंड्स के बारे में बात करेंगे। इंपॉर्टेंट है कि टॉपिक बहुत आपको हेल्प करने वाला है, तो पढ़िए, नोट्स बनाइए, जिन्हें नोट्स चाहिए वो Procedure को फॉलो करके व्हाट्सएप ग्रुप पर ऐड हो जाइए। Thank you so much. Next video में मिलते हैं, तब तक अपना ध्यान रखिए। Stay safe and stay home. Okay, bye.